हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आप सभी का 21 फरवरी को गणित का पेपर है। आज हम गणित के महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्नों को देखेंगे। फ्रेंड्स, आज उन प्रश्नों को लिए हैं जो आपके बोर्ड के एग्जाम में सेम टू सेम 21 फरवरी को ये सभी प्रश्न आएंगे। फ्रेंड्स, आज हम गणित के पूरे किताब का निचोड़ जितने हैं उन्हीं सभी सवालों के लिए हैं। हंड्रेड परसेंटेज आपको गारंटी देते हैं फ्रेंड्स कि यही प्रश्न आपके एग्जाम में आने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आपके सामने यह पहला नंबर का सवाल है कि निम्न में से कौन सा सअभाज्य संख्याओं का एक युग्म है। देखिए फ्रेंड्स, सअभाज्य का मतलब होता है कि जब दो संख्याओं का एच सी एफ, ठीक है, एच सी एफ आपका वन होता है तो वो दोनों संख्या एक दूसरे क्या होते हैं, सअभाज्य होते हैं, ठीक है। एच सी एफ मतलब होता है महत्तम समापवर्तक एक होना चाहिए। देखिए फ्रेंड्स, ये आपके सामने ऑप्शन है, जैसे चौदह और पैंतीस का एच सी एफ निकालेंगे तो सात आएगा, ठीक है, तो इसका एच सी एफ तो एक आ नहीं रहा है, तो इसका मतलब ये वाला ऑप्शन सही नहीं होगा। इकतीस और तिरानवे का जब एच सी एफ निकालेंगे तो इकतीस आएगा, और जो कि हमको एच सी एफ एक चाहिए तो ये भी वाला ऑप्शन सही नहीं होगा। बत्तीस और बासठ के एच सी एफ निकालेंगे फ्रेंड्स, महत्तम समापवर्तक दो आएगा, ठीक है, तो ये भी ऑप्शन सही नहीं होगा। देखिए अब अट्ठारह और पच्चीस का आप एच सी एफ निकालिएगा तो आपका एक मिलेगा और इसका सही जवाब यही होगा। सअभाज्य संख्या, सअभाज्य संख्याओं के एक युग्म कौन से, अट्ठारह कामा पैंतीस पच्चीस, ठीक है। तो सहअभाज्य का मतलब क्या होता है कि एच सी एफ जिसका एक आएगा वही सहअभाज्य युग्म होता है, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगले नंबर का सवाल है। देखिए यहाँ पे कि साइन ए बराबर चार बटा के पाँच है तो टेन ए का मान होगा। देखिए फ्रेंड्स, इसको आप ट्रिक से भी लगा सकते हैं और पूरे सवाल हल कर भी लगा सकते हैं। देखिए अब यहाँ पे दिया है आपका साइन ए बराबर, देखिए साइन ए का फार्मूला आपको पता होगा कि लंब बटा के क्या होता है, कर्ण होता है, ठीक है। और यहाँ पे साइन ए का मान कितना दिया, चार बटा के पाँच, ठीक। तो यहाँ पे इसका क्या मतलब हुआ कि लंब का मतलब चार हुआ और यहाँ कर्ण कितना हुआ आपका, पाँच हुआ, ठीक है। फिर फिर फ्रेंड्स आपको पता होगा कि चार और पाँच, तो इसका जब आप पाइथागोरस प्रमेय निकालेंगे तो कर्ण का स्क्वायर होता है। देखिए पूरा सवाल हल करके बता देते हैं आपको। कर्ण का स्क्वायर, आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर, ठीक। फिर इसका कर्ण कितना है, पाँच का स्क्वायर कर लीजिए, आधार कितना है पता करना है, आधार के लंब कितना है, चार का स्क्वायर। देखिए पचास पच्चीस हो जाएगा और ये हो जाएगा आधार का स्क्वायर, चार चौको सोलह, पक्षांतर कर लीजिए। देखिए यहाँ पे पच्चीस माइनस सोलह आधार का स्क्वायर, ठीक, घटाएंगे तो कितना बचेगा आपका, नौ हो जाएगा आधार स्क्वायर। देखिए दोनों पक्षों को रूट ले लेंगे तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, तीन, आधार कितना हुआ आपका, तीन। और यहाँ पे मान किसका पूछ रहा है आपका, टेन ए का, तो टेन ए बराबर फार्मूला होता है टेन ए बराबर, ठीक है, लंब बटा के आधार होता है, लंब बटा के आधार फार्मूला होता है। अब यहाँ पे लंब कितना है आपका, देखिए लंब तो है चार, आधार कितना है तीन, यानी कि कितना होगा आपका चार बटा के तीन होगा। देखिए फ्रेंड्स इसका सही जवाब होगा सी। फ्रेंड्स देखिए इसी सवाल को आपको लगाना आ रहा था तो देखिए आप याद रखिएगा कि इसका रेशियो जो तीन चार और पाँच का बनता है, ठीक है। और इसमें फार्मूला में देख लेंगे कि यदि लंब चार है कर्ण पाँच है तो आपका आधार तीन होगा। डायरेक्ट आप फार्मूला पर रख के हल कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगले नंबर का सवाल है, यहाँ पे तीसरा नंबर का कि बिंदु तीन कामा चार की मूल बिंदु से दूरी, यहाँ मूल बिंदु से दूरी पूछ रहा है तो मूल बिंदु से दूरी बराबर फार्मूला होता है, देखिए डायरेक्ट याद रखिए यक्स का स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर। देखिए यक्स की स्क्वायर मतलब कितना है, ये यक्स का मान होता है पहला, फिर दूसरा वाई का, यानी कि तीन का स्क्वायर करेंगे तितली के नौ होगा और चार का स्क्वायर करेंगे चार चौको सोलह हो जाएगा। सोलह नौ कितना होगा पच्चीस, और पच्चीस का वर्गमूल कितना होता है पाँच। यहाँ पे दूरी देखिए कितना होगा पाँच, यहाँ पे ऑप्शन में देखिए पाँच का इसका सही जवाब आपका बी वाला होगा, ठीक है। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि बिंदु तीन कमा चार की यक्स अक्ष से दूरी होगी। देखिए फ्रेंड्स जब यक्स अक्ष से दूरी पूछता है तो आपको वाई का मान बताना होता है, इसमें पहला यक्स होता है दूसरा वाई। जब यक्स अक्ष से कहता है तो आपको वाई वाला मान बताएंगे तो वाई का मान कितना हो जाएगा चार, तो इसमें इसका सही जवाब होगा चार, ठीक है। देखिए यहाँ पे दो प्रश्न बनते हैं, यक्स अक्ष से दूरी पूछता है तो आपको वाई का मान बताना है, यदि वाई अक्ष से दूरी पूछेगा तो आपको यक्स वाला मान बताना है, इतना ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। यह आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि यदि समीकरण दो एक्स स्क्वायर माइनस आठ एक्स प्लस सी बराबर जीरो के मूल बराबर है तो सी ज्ञात कीजिए। देखिए यहाँ पे मूल बराबर है, जब फ्रेंड्स मूल बराबर होता है तो यहाँ पे फार्मूला होता है B square minus four A C बराबर जीरो होता है। यहाँ पे फ्रेंड्स एक्स स्क्वायर देखिए ये ए का मान होता है, ये बी का होता है, ये सी का होता है, ठीक है। यहाँ पे बी का मान कितना है माइनस आठ है, तो माइनस आठ का स्क्वायर कर लीजिए, माइनस चार गुण ए की जगह कितना है दो, सी के मान सी के यहाँ पे सी का मान ज्ञात करना तो सी रहने दीजिए बराबर जीरो, इसको हल कर लीजिए। देखिए आठ का स्क्वायर करेंगे चौंसठ होगा, चार दूना के आठ सी होगा बराबर जीरो, पक्षांतर कर लीजिए। देखिए चौंसठ बराबर कितना हो जाएगा आठ सी हो जाएगा। यहाँ पे चौंसठ बटा के आठ को पक्षांतर कर लीजिए, सी का मान ज्ञात करना है। देखिए आठ के मान अट्ठा चौंसठ, तो सी का मान कितना आ गया आपका आठ हो गया। चलिए ऑप्शन में देखते हैं, तो सी बराबर आठ आया तो आपका इसका सही जवाब क्या होगा डी वाला इसका सही जवाब होगा, ठीक है फ्रेंड्स। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, यहाँ पे देखिए आप कि थ्री काट ए बराबर चार तो सिक ए का मान होगा। अब यहाँ पे देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, यहाँ पे दिया है कि थ्री काट ए बराबर चार, तो यहाँ काट ए बराबर कितना हो जाएगा चार बटा के तीन, ठीक है। अब इसका फार्मूला क्या होता है, जब फ्रेंड्स इसका फार्मूला देखेंगे तो काट ए बराबर होता है आधार बटा के लंब होता है, ठीक है, टेन को उल्टा होता है ना, आधार बटा के लंब। देखिए कितना है, चार बटा के तीन। देखिए यहाँ आधार हो गया चार और लंब हो गया तीन। अभी बताएं फ्रेंड, जब तीन चार देगा तो आपका तीन चार पाँच का बनता है, जहाँ पे ये क्या होगा आपका, ये आपका लंब हुआ, ये आपका क्या हुआ, आधार हुआ, और ये क्या हो जाएगा, कर्ण, ठीक है। पाइथागोरस, जब आपको ऑप्शन वाला सवाल लगाना है फ्रेंड्स तो पाइथागोरस निकालने की जरूरत नहीं है, तीन चार पाँच के रेशियो याद रखिए, ठीक है। फार्मूला पर रखिए, देख लीजिए इसमें लंब कौन सा, आधार कौन सा है, आपका कर्ण हमेशा पाँच होगा, ठीक है। अब देखिए इसमें पूछ क्या रहा है, सेक ए का मान, अब सेक ए का फार्मूला आपको पता होना चाहिए। देखिए सेक ए बराबर क्या होता है, कर्ण बटा के आधार होता है, कर्ण बटा के आधार होता है। फ्रेंड्स अभी तक आप फार्मूला नहीं याद किए हैं तो आपके लिए फार्मूला के एक वीडियो अपलोड कर दे रहे हैं, ठीक है। उसमें सभी महत्वपूर्ण फार्मूला रहेगा, पूरा मैथ के चैप्टर का महत्वपूर्ण फार्मूला रहेगा, उसको आप देख लीजिएगा जरूर। कर्ण का मान कितना है पाँच, आधार कितना है चार, तो कितना हो जाएगा पाँच बटा के चार होगा। तो इसमें ऑप्शन में देखते हैं पाँच बटा के चार दिया कहाँ पे है, तो देखेंगे आपका बी वाला सही है, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आपका सातवां नंबर का सवाल है, एक से दस तक प्राकृतिक संख्याओं का समानांतर माध्य, ठीक है। अब देखिए समानांतर माध्य कर रहा है तो समानांतर माध्य बराबर फार्मूला होता है कि सभी पदों का योग, यानी एक से दस तक पदों का योग, देखिए एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार पाँच छः सात आठ नौ और दस, ठीक है। सभी पदों का योग कर लीजिए और इसमें पदों की संख्या ज्ञात कीजिए कि यहाँ से लेके देखिए एक दो तीन चार पाँच गिनेंगे तो दस होगा, तो सब पदों की देखिए सभी पदों का योग बटेगा पदों की संख्या। अब एक से लेकर दस तक इन सभी संख्याओं को जोड़ेंगे तो आपका पचपन होगा और बटा के दस होगा, भाग देंगे तो कितना होगा पाँच दशमलव पाँच। अब ऑप्शन में देखते हैं कि पाँच दशमलव पाँच कहाँ पे लिखा है, तो देखेंगे आपका ए वाला सही है, इसका सही जवाब कौन सा होगा, ए होगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को हल करते हैं। ये आपके सामने आठवां नंबर का सवाल है। देखिए इस सवाल को कैसे हल करेंगे कि बिंदु माइनस दो कामा छः और माइनस दो कामा दस को मिलाने वाले रेखाखंड के मध्य बिंदु के निर्देशांक पूछ रहा है, ठीक है फ्रेंड्स। अब यहाँ पे देखिए ये यक्स वन का मान होगा, ये वाई वन का, ये यक्स टू का, ये वाई टू का, ठीक है। मध्य बिंदु का निर्देशांक फार्मूला पर लिख देते हैं जिससे आपको फार्मूला याद रहे, ठीक है। मध्य बिंदु का निर्देशांक, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स इसका फार्मूला क्या होगा आपका, X one plus X two बटा के दो comma Y one plus Y two बटा के दो। अब यहाँ पे मान रख लीजिए, यक्स वन का मान है कितना माइनस दो, यक्स टू का मान है माइनस दो बटा के दो कामा वाई वन का मान है छः प्लस वाई टू का मान है आपका दस बटा के दो। देखिए दो दो माइनस चार बटा के दो होगा कामा ये सोलह बटा के दो भाग देंगे कितना होगा माइनस दो कामा आठ। अब चलिए ऑप्शन में देखते हैं कि माइनस दो कामा आठ लिखा कहाँ पे है। जब देखेंगे ऑप्शन तो इसका सही जवाब सी वाला होगा, माइनस दो कामा आठ होगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है। देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे। देखिए कह रहा है नौवां नंबर का सवाल कि एक लंबवृत्तीय बेलन के आधार का क्षेत्रफल। देखिए फ्रेंड्स, जब बेलन बनाएंगे तो आप बेलन जानते होंगे कि लंबवृत्तीय बेलन है, इसका आधार क्या होता है, एक वृत्त के आकार का होता है। तो देखिए यहाँ कह रहा है आधार का क्षेत्रफल नाइन पाई सेंटीमीटर स्क्वायर है, तो उसके आधार का व्यास पूछ रहा है। देखिए आधार वृत्त है तो वृत्त का यहाँ फार्मूला लगेगा ना, तो वृत्त का क्षेत्रफल, वृत्त क्षेत्रफल, वृत्त का क्षेत्रफल का फार्मूला पाई आर स्क्वायर होता है। वृत्त का क्षेत्रफल दिया कितना है, नाइन पाई दिया है। यहाँ पे पाई आर स्क्वायर है, पाई से पाई कट जाएगा, नौ बराबर क्या हो जाएगा, आर स्क्वायर. स्क्वायर हटाने के लिए दोनों पक्षों का कर ही लेंगे तो नौ का वर्गमूल कितना होता है तीन, आर बराबर कितना आया तीन, आपकी त्रिज्या आया तीन, लेकिन यहाँ पूछ रहा है आधार का व्यास, तो व्यास बराबर क्या होता है फ्रेंड्स, पूरा फार्मूला साथ में देखिए, व्यास बराबर होता है दो गुणे आर. देखिए दो गुणे तीन कितना हो जाएगा छः सेंटीमीटर। अब ऑप्शन में देखते हैं कि छः सेंटीमीटर कहाँ पे दिया है, कौन से ऑप्शन में। जब ऑप्शन में देखेंगे तो आपका इसका सही जवाब होगा डी। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस प्रश्न का आपका सही जवाब हुआ डी। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगले नंबर का सवाल है। देखिए इस सवाल को आप कैसे हल करेंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे दिया है कि यक्स टेन पैंतालीस अंश का साठ अंश बराबर साइन साठ अंश डॉट काट साठ अंश, तो यक्स का मान ज्ञात करना है। देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएं, पहले सवाल लिख लीजिए। यहाँ पे दिया है यक्स टेन पैंतालीस अंश कास साठ अंश साइन साठ अंश काट साठ अंश। अब देखिए यहाँ पे बस मान रखिए, देखिए यक्स गुणे टेन पैंतालीस अंश का मान कितना होता है, एक होता है, गुणे कास साठ अंश का मान कितना होता है फ्रेंड्स, तो का का साठ अंश का मान होता है एक बटा के दो, ठीक है। साइन साठ अंश का मान कितना होता है, करड़ी में तीन बटा के दो गुणे काट साठ, काट साठ अंश का मान कितना होता है, एक बटा करड़ी में तीन, ठीक है। अब देखिए इसको हल कीजिए, देखिए करड़ी तीन से करड़ी तीन कट जाएगा, तो यहाँ पे यक्स गुणे कितना एक बटा के दो होगा, इधर कितना एक बटा के दो, एक बटा दो से एक बटा दो कट जाएगा, तो यक्स बटा कितना बचेगा, एक हो जाएगा। तो यक्स का मान कितना आया आपका एक। चलिए ऑप्शन में देखते हैं, तो ऑप्शन में देखेंगे तो इसका सही जवाब क्या होगा आपका, ए वाला सही होगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, ये देखे होंगे बोर्ड के एग्जाम में बहुत ऐसा सवाल पूछता है, ठीक है। देखिए चित्र में बिंदु P के निर्देशांक होंगे। देखिए फ्रेंड्स, जब भी आपको निर्देशांक लिखना होगा तो पहले यक्स का मान लिखा जाता है, फिर उसके बाद वाई का मान लिखा जाता है। यहाँ पे देखेंगे ये यक्स अक्ष है, इसको देखेंगे वाई अक्ष है। अब पहले यक्स का मान रखना है, तो यक्स का मान कितना है, तीन है। देखिए मूल बिंदु के जब इधर आते हैं तो ये माइनस में चिन्ह होता है, माइनस इधर होता है ना, तो यहाँ पे माइनस लेंगे कामा। अब फिर देखिए वाई अक्ष पे कितना है, दो है, तो यहाँ पे दो लीजिएगा। और देखिए जब मूल बिंदु से नीचे आते हैं तो ये भी माइनस में होता है, तो माइनस तीन कामा माइनस दो होगा। इसका सही जवाब देखिए तो इसका सही जवाब होगा आपका सी, ठीक है।
चलिए आपके सामने अगले नंबर का सवाल है, या आप देख सकते हैं बारहवें नंबर का कि आंकड़ों दो कामा बारह कामा जीरो नौ पंद्रह पंद्रह सात चार की माध्यिका होगी। अब इसकी माध्यिका पूछ रहा है फ्रेंड्स, देखिए माध्यिका आप निकालेंगे कैसे। जब भी आंकड़ा आंकड़ों दे के आपको माध्यिका पूछता है तो पहले इसे आरोही या अवरोही क्रम में लिखते हैं। पहले इसे लिखते हैं बढ़ते क्रम में, ठीक है, आरोही क्रम में लिख लेते हैं। तो सबसे छोटा क्या है आपका, जीरो है, जीरो से बड़ा दो है, दो से बड़ा क्या है, चार है, चार से बड़ा पाँच है, पाँच से बड़ा सात है, सात से बड़ा नौ है, नौ से बड़ा बारह और बारह से बड़ा पंद्रह। फ्रेंड्स एक बार जरूर मिला लीजिएगा। देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। यहाँ पे जब इसको गिन रहे हैं तो यहाँ पे कितने पद आंकड़े आ रहे हैं, आठ गो, मतलब आठ गो पद हैं। तो आप क्या करेंगे कि आप इधर से आधा तीन इधर छोड़, तीन अंक यानी एक दो तीन गो अंक इधर छोड़ दीजिए तो तीन अंक इधर छोड़ दीजिए। जब बीच में देखेंगे तो बीच में दो ही पद आ रहे हैं, तो इन दोनों को जोड़ के देखिए सात पाँच बारह बटा के दो कितना हो जाएगा, छः। देखिए फ्रेंड्स जब बहुविकल्पीय निका बहुविकल्पीय सवाल देगा और इसमें माध्यिका पूछेगा ना तो आपको इसी प्रकार से इस सवाल को लगाना है, ठीक है। बहुविकल्पीय में इसी प्रकार से लगाइएगा, जो कि फार्मूला इसका दूसरा होता है, लेकिन आपको ट्रिक से बता रहे हैं कि इस सवाल को कैसे लगा सकते हैं। इसका सही जवाब आपका होगा छः आया है, तो इसका सही जवाब होगा आपका बी, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का सवाल है कि रेखा यक्स कामा वाई बराबर आठ किस बिंदु पर वाई अक्ष को प्रतिच्छेद करता है। देखिए फ्रेंड्स जब वाई अक्ष को प्रतिच्छेद करता है तो उस समय आपको क्या लेना है, यक्स का मान जीरो लेना है। यही चीज़ आपको ध्यान देना, उस समय आपको यक्स का मान कितना लेना है, जीरो। अब यक्स का मान इसमें रख दीजिए, समीकरण क्या दिया है आपका, दिया है यक्स माइनस वाई बराबर आठ दिया है, तो यक्स की जगह जीरो रखिए माइनस वाई बराबर आठ, तो वाई बराबर कितना हो जाएगा माइनस आठ। अब इसका निर्देशांक लिखना होगा तो यक्स का वाई होता है निर्देशांक, ठीक है, पहले यक्स का मान फिर वाई का मान, यक्स का मान जीरो वाई का मान माइनस आठ है, ये हो जाएगा आपका जीरो का माइनस आठ। चलिए ऑप्शन में देखेंगे, जब ऑप्शन में देखेंगे तो आपका ये बी वाला सही है, ठीक है फ्रेंड्स। आपके सामने ये अगला नंबर का सवाल है, यहाँ पे देखिए, देखिए इसको ट्रिक्स लगाइएगा हमेशा। देखिए समीकरण यक्स माइनस टू वाई बराबर दो का कौन सा एक हल हो सकता है। अब जब भी ऐसा सवाल पूछेगा फ्रेंड्स तो आप क्या कीजिएगा, जितने ऑप्शन रहेंगे इसमें रख के, यानी यक्स और वाई के मान रख के देखिएगा किस मान पे ये दो आता है। चलिए हम पहले से शुरू करते हैं, रखते हैं। देखिए आपका दिया है कितना, यक्स माइनस दो वाई बराबर कितना दिया है, दो दिया है। यहाँ पे देखिए यक्स का मान छः है तो छः रखिए, माइनस दो गुणे वाई का मान दो है तो दो रख लीजिए, बराबर आपको दो लाना है, यानी छः माइनस दो दूना के चार बराबर दो, छः में चार गए दो, दो बराबर क्या आ गया आपका दो। जिस मान पे दोनों पक्ष बराबर होंगे वही आपका आंसर होगा, तो इसका तो सही जवाब आपका ए होगा। देखिए फ्रेंड्स आप इसी प्रकार सबका रख के देखिएगा, जिस पे ये मान मिले, हो सकता है देखिए यहाँ पे क्या है कि आपका पहले वाला ऐसा ही हो गया, हो सकता है ये आपका कहीं बी पे या डी पे दिया रहता है, तो आप चारों मान को यहाँ पे रख के एक हल करके देखते हैं कि इस पे यह मान बराबर हो रहा है, वही वाला आपका आंसर होता है, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगले नंबर का सवाल है देखिए क्या है कि वृत्त पर स्थित बिंदु से खींचे गई स्पर्श रेखा तथा संगत त्रिज्या के बीच कोण हो सकता है। देखिए फ्रेंड्स, कह रहा है कि वृत्त है, देखिए आपको इस चित्र से समझा देते हैं जैसे याद रहे हमेशा। वृत्त पर स्थित किसी बिंदु, देखिए मान लीजिए बिंदु है, बिंदु से खींची गई स्पर्श रेखा, यहाँ स्पर्श का मतलब इसको टच करते हुए इस बिंदु को जा रही है, और संगत त्रिज्या मतलब यहाँ पे है, इसको त्रिज्या है। अब ये कह रहा है जो ये स्पर्श रेखा जा रहा है, जो त्रिज्या, इसके बीच में कितने अंश का कोण बनता है, तो ये हमेशा नब्बे अंश का बनता है, इसको ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पे कौन सा होगा, नब्बे मतलब होता है समकोण, तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा आपका ए। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगले नंबर का सवाल है। देखिए इस सवाल को कैसे हल करेंगे। एक बटा की यक्स स्क्वायर प्लस पाँच बराबर एक बटा नौ है, तो यक्स का मान होगा, आपको यक्स का मान ज्ञात करना है। देखिए पहले इस सवाल को आप लिख लीजिएगा। चलिए यहाँ पे लिखते हैं one upon x square plus पाँच बराबर एक बटा के नौ। अब त्रिज्या गुणा के देखिए इसका यहाँ पे करेंगे तो यक्स स्क्वायर प्लस पाँच होगा और नौ का एक में करेंगे तो नौ हो जाएगा। यक्स स्क्वायर बराबर नौ, पाँच को पक्षांतर करें चिन्ह बदल जाएगा तो माइनस पाँच हो जाएगा। यक्स स्क्वायर बराबर नौ में से पाँच गया चार हो जाएगा। दोनों पक्षों को वर्गमूल ले लीजिए, यक्स बराबर कितना हो जाएगा दो, यक्स का मान आया आपका दो। चलिए अब जब भी वर्गमूल निकालते हैं फ्रेंड्स तो इसका प्लस माइनस दोनों होता है, तो यहाँ पे प्लस माइनस दो देखते हैं कहाँ पे है, तो ऑप्शन में देखेंगे तो आपका बी वाला सही है। ठीक है, वर्गमूल हमेशा प्लस माइनस में ही होता है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। यह आपके सामने अगला नंबर सत्रहवां नंबर का सवाल है। देखिए sine square theta dot sec square theta का मान है। अब यहाँ पे इसका मान बताना, देखिए तो कैसे लगा सकते हैं। यहाँ पे दिया है sine square theta dot sec square theta. देखिए अब साइन स्क्वायर थीटा गुणे सेक को क्या लिख सकते हैं, one upon cos square theta. और देखिए इसको लिखना साइन का एक में करेंगे तो sine square theta upon cos square theta. अब आपको पता होगा साइन बटा के कास को क्या लिखा जाता है, टेन, टेन थीटा लिखा जाता है साइन बटा के कास को। यहाँ स्क्वायर है तो स्क्वायर लग रहे थे, इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका टेन स्क्वायर थीटा। चलिए ऑप्शन में देखते हैं, जब ऑप्शन में देखेंगे यहाँ पे तो आपका बी वाला इसका सही जवाब होगा। ठीक है फ्रेंड्स, आपके सामने अगला नंबर का सवाल है। देखिए कि संख्या बारह, बीस, इक्कीस, उनतीस, इक्कीस, उनतीस, चौबीस, उनतीस का बहुलक है। देखिए बहुलक का मतलब होता है कि जो आंकड़े दिए होते हैं इसमें कौन सी संख्या सबसे अधिक बार आई है। तो देखिए आप उनतीस को देखिए, उनतीस एक बार यहाँ पे, उनतीस एक बार यहाँ पे, उनतीस एक बार यहाँ पे, यानी उनतीस यहाँ पे तीन बार आया है। इसके अलावा कोई भी ऐसी संख्या नहीं है जो तीन से अधिक बार आई हो। तो उनतीस आया है तीन बार, सबसे अधिक बार इसमें उनतीस आया है। इसका सही जवाब क्या हो जाएगा आपका ए सही होगा, इसका सही जवाब आपका उनतीस होगा। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, यहाँ पे देख सकते हैं, यदि एक वृत्त का परिमाप और क्षेत्रफल संख्यात्मक रूप से बराबर है तो उस वृत्त की त्रिज्या होगी। देखिए फ्रेंड्स इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, वृत्त का जो परिमाप है, परिमाप परिमाप, ठीक है, परिमाप है और क्षेत्रफल, वृत्त का क्षेत्रफल दोनों बराबर है। तो वृत्त का परिमाप का फार्मूला देखिए, परिमाप, वृत्त का परिमाप का ये या परिधि का ये, दोनों का एक ही मतलब होता है। तो टू पाई आर होगा। क्षेत्रफल क्या होता है वृत्त का, पाई आर स्क्वायर. देखिए पाई से पाई कट जाएगा तो यहाँ बचेगा टू आर, यहाँ पे आर स्क्वायर. देखिए एक आर से एक आर कटेगा, आर बराबर कितना हो जाएगा, आर बराबर होगा टू। अब यहाँ पूछा क्या है कि वृत्त की त्रिज्या क्या होगी, तो वृत्त की त्रिज्या क्या हो गया दो। तो इसका सही जवाब आप देख लीजिए, इसका सही जवाब होगा दो। ठीक है, तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको उन्नीस महत्वपूर्ण सवाल कराए हैं, इसमें से ही आपके बोर्ड के एग्जाम में सेम टू सेम प्रश्न छपेंगे। तो फ्रेंड्स आपसे बस इतना निवेदन करते हैं कि वीडियो को आप पूरा देखा कीजिए, जिससे आप बोर्ड के एग्जाम में सत्तर नंबर का पेपर है तो सत्तर में सत्तर आप पा सकें। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।